Hello everyone, I am Aastha and welcome to our YouTube channel government job genuine notification. So आज हम एक और न्यू recruitment notification के बारे में इस video में बात करेंगे जो कि MPPGCL से नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है एंड ये परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहेगी, स्थायी भर्ती है। ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके स्टार्ट हो चुके हैं, सेकेंड अप्रैल 2024 से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट है। तो अगर आप अभी अप्लाई करना चाहें तो रनिंग में है, आप अप्लाई कर सकते हैं। various post vacancies हैं जिसमें कि tenth and ITI holders, BE BTech diploma holders and post graduate candidate भी एलिजिबल रहेंगे। सैलरी इक्यावन हजार पर मंथ, क्योंकि various post vacancies है तो अकॉर्डिंग टू पोस्ट आपकी सैलरी डिफरेंट रहेगी। किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है वो हम आगे बात करेंगे, लेकिन अगर हम यहाँ वैकेंसी की बात करें, सबसे ज़्यादा वैकेंसी किस पोस्ट पर है, तो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज हैं वो टेंथ एंड आईटीआई होल्डर्स के लिए आई हुई हैं। सो आईटीआई होल्डर्स के लिए काफ़ी अच्छा मौका है परमानेंट भर्ती, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब पाने का। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो रिजर्वेशन वगैरह, रिलैक्सेशन वगैरह रहता है वो आपको नहीं मिलेगा। वो आप अनरिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट होंगे उनके अकॉर्डिंग आपको सारे जो रूल्स होंगे वो आपको फॉलो करने होंगे। ओके, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं बनी रहिए video में, सारी इंफॉर्मेशन आपको इस video में दूंगी नोटिफिकेशन के थ्रू। चलिए देख लेते हैं। सो, यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं, MPPGCL Madhya Pradesh power generating company limited, जिसमें कि various post vacancies आई हुई हैं। ये नोटिफिकेशन है। वो पहले जो नोटिफिकेशन था वो असिस्टेंट इंजीनियर का था जिसकी भर्ती क्लोज हो चुकी है। अभी न्यू नोटिस ये है, इस नोटिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे। नाइन्थ ऑफ मार्च 2024 को रिलीज हुआ था, लेकिन इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन सेकेंड ऑफ अप्रैल 2024 से स्टार्ट हुए हैं। एंड यहाँ पर various post vacancy notification है, अलग अलग पोस्ट पर भर्ती आई हुई है। ठीक है, यहाँ पर हम पोस्ट देखेंगे तो देखिए पाली रसायनज्ञ कनिष्ठ अभियंता संयंत्र में, जिसमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए है। एंड इसके अलावा है कनिष्ठ अभियंता सिविल के लिए छह vacancy है। अब ये जो संयंत्र सहायक की vacancy आप देख रहे हैं, ये यहाँ पर vacancy है टेंथ एंड आईटीआई होल्डर्स के लिए। तो सबसे ज़्यादा vacancy tenth and ITI holders के लिए है। इसके अलावा स्टाफ नर्स की भी vacancy है, फार्मासिस्ट की भी vacancy है। इसमें आप देखेंगे यहाँ पर रेगुलर, ये जो सारी भर्तियां हैं, सारी पोस्ट हैं, ये नियमित हैं, यानी रेगुलर बेसिस हैं, स्थायी भर्ती रहेगी। एप्लीकेशन फीस देखेंगे तो यहाँ पर अनरिजर्व कैंडिडेट जो रहेंगे वो यहाँ पर बारह सौ रुपये एप्लीकेशन फीस पे करेंगे। एंड एमपी के जो मूल्यवासी हैं, एससी एसटी कैंडिडेट, अन्य पिछड़ा वर्ग, ठीक है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, इनको छह सौ रुपये है। अब जो अदर स्टेट के कैंडिडेट होंगे वो किसी भी कैटेगरी को बिलोंग करते हो, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ आपको यहाँ एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। एंड ये जो फीस है नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फीस है।
एक बार आप पे कर देंगे, फॉर्म अप्लाई कर देंगे, फीस सबमिट कर देंगे तो कोई किसी भी कंडीशन में आपको ये फीस रिटर्न नहीं की जाएगी। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है M P P G C L dot M P dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाकर के आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशंस स्टार्ट हैं। डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रहेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं टेंथ की मार्कशीट होगी, मध्य प्रदेश का स्थायी निवास प्रमाण पत्र होगा, जाति प्रमाण पत्र होगा, आय एवं संपत्ति का प्रमाण पत्र रहेगा और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो उनके लिए सर्टिफिकेट यहाँ रहेगा। बाकी आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स देखिए, सेकेंड ऑफ अप्रैल 2024 से एप्लीकेशन स्टार्ट है और थर्टी अप्रैल तक, तीस अप्रैल तक इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन चल रहे हैं। तो अब अभी अगर आप चाहते हैं अप्लाई करना, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन देखेंगे तो जो पाली रसायनज्ञ की वैकेंसी है पोस्ट कोड जीरो वन, इसके लिए आपने किसी भी कॉलेज से यूजीसी या एआईसीटीई से मान्यता प्राप्त जो विश्वविद्यालय हैं, यूनिवर्सिटी हैं, उनसे अगर आपने एमएससी रसायन में की है, केमिस्ट्री में, तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। स्नातकोत्तर यानी एमएससी अगर आपने किया हुआ है, परसेंटेज आप देख रहे हैं अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए 65% मिनिमम पास आउट होना चाहिए आपका, जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रखी गई है उसमें। रिजर्व कैटेगरीज के लिए 60% है और 55% भी यहाँ पर दी गई है। बाकी कनिष्ठ अभियंता के लिए रिलेटेड डिसिप्लिन में जो भी है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सिविल, इनसे रिलेटेड डिसिप्लिन में आपने डिप्लोमा या बीई बीटेक आपने किया है या एएमआईई डिग्री आपने ली हुई है तो यहाँ पर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जिस भी डिसिप्लिन में हो उसी से रिलेटेड आपका ये सब्जेक्ट, ये जो कोर्सेज हैं वो आपके कंप्लीट होना चाहिए। नेक्स्ट है संयंत्र सहायक की, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें एक तो हाई स्कूल यानी टेंथ पास मांगा गया है, टेंथ के साथ में आपने आईटीआई किया हो, किसमें, मशीनिस्ट में किया हो, fitter, welder, HP welder, mechanic pump, mechanic वाहन, motor mechanic, diesel mechanic trade, इनसे किया है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर सहायक, संयंत्र सहायक इलेक्ट्रिकल के लिए कर रहे हैं तो टेंथ के साथ में आईटीआई आपने electrician, wireman, electronics, instrumentation trade में अगर किया है तो आप इन पोस्ट पर एलिजिबल हैं। एंड बाकी फार्मासिस्ट के लिए वैकेंसी है, कम वैकेंसी है, स्टाफ नर्स के लिए है, स्टाफ नर्स के लिए नौ वैकेंसी है जिसमें ट्वेल्थ मांगा है। ट्वेल्थ के साथ में अगर आपने बीएससी नर्सिंग किया हुआ हो, ट्वेल्थ आपका पीसीबी से हो, इसके बाद आपने बीएससी नर्सिंग किया है या जीएनएम किया है तो यहाँ पर आप अप्लाई कर पाएंगे। एज क्राइटेरिया, तो मिनिमम जो एज है वो जो फर्स्ट पोस्ट थी जिस पर कि एमसीए मांगा गया है वहां पर मिनिमम 21 ईयर रखी गई है। बाकी जितनी भी पोस्ट है उन सभी के लिए मिनिमम 18 ईयर है और मैक्सिमम यहाँ पर आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली ये चार्ट दिया गया है। 40 ईयर अनरिजर्व मेल कैंडिडेट के लिए है, बाकी फीमेल के लिए 45 ईयर है एंड अदर कैंडिडेट भी अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख रहे हैं। मैक्सिमम एज आपको 45 ईयर तक यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया जा रहा है।
सिलेक्शन प्रोसीजर में आपको पहले तो ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसके बाद आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा यहाँ पर आपका सीबीटी। एमपी में ही आपके सारे सेंटर रहेंगे, ठीक है, एमपी के बाहर नहीं रहेंगे, एमपी की वैकेंसी है। हंड्रेड क्वेश्चन आपके यहाँ रहेंगे, हंड्रेड में से हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव परसेंट तो आपके रिलेटेड सब्जेक्ट से रहेंगे, बाकी ट्वेंटी फाइव परसेंट आपके सामान्य ज्ञान, अभिरुचि, तार्किक योग्यता इससे रिलेटेड रहेंगे। दो घंटे का टाइमिंग आपको एग्जाम में मिलेगा। हिंदी और इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। हिंदी चाहें तो हिंदी में, इंग्लिश में चाहें तो इंग्लिश में आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। सो ये यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसीजर हो गया, एप्लीकेशन फीस हो गई। अब यहाँ हम देखेंगे इसकी सैलरी और देख लेते हैं पोस्ट वाइज। देखिए प्रोबेशन पीरियड और देख लीजिए, पोस्ट के अकॉर्डिंग आपका प्रोबेशन पीरियड कितना होगा। स्टाफ नर्स और फार्मासिस्ट के लिए कोई प्रोबेशन पीरियड नहीं है, बाकी सभी के लिए आप देख रहे हैं टेंथ एंड आईटीआई लेवल की जो पोस्ट है उसमें नौ महीने का प्रोबेशन पीरियड है, बाकी सभी पोस्ट पर एक साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा। इसके बाद हम सैलरी देखेंगे तो देखिए सभी के लिए सैलरी यहाँ पर आप सभी पोस्ट के लिए सैलरी देख पा रहे हैं, ठीक है। टेंथ और आईटीआई होल्डर के लिए बात करें तो पच्चीस हज़ार तीन सौ आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहेगी टेंथ एंड आईटीआई होल्डर्स के लिए। बाकी कनिष्ठ अभियंता जूनियर इंजीनियर के लिए बत्तीस हज़ार आठ सौ से स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी के लिए तो आप एक बार नोटिफिकेशन चेकआउट कर लीजिएगा। एप्लीकेशन रनिंग है, अप्लाई करना चाहें तो MPPGCL की वेबसाइट पर जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.